नमस्कार, Self Made Tutorial में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज का ये जो वीडियो है ये बच्चों के डिमांड पर बनाया गया है, यानी कि बहुत सारे बच्चों ने, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन के माध्यम से कुछ क्वेश्चन पूछे थे। वो था KUK रिजल्ट से संबंधित। तो मैं आपको बता दूँ, KUK Haryana का रिजल्ट जारी हो चुका है, यानी कि कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम्स जो हुए थे ऑनलाइन ओपन बुक सिस्टम में, उसका रिजल्ट आ चुका है। और चैनल पे बताया भी गया है कि कैसे आप अपना रिजल्ट देखेंगे, बीएड का भी और सब्जेक्ट भी है तो उसका आ चुका है। तो रिजल्ट में जिनका आ गया है उनको तो मैं बधाई देना चाहती हूँ, जिनके जिनके रिजल्ट में कुछ गड़बड़ी दिखा रहा है वो भी बधाई के पात्र है, क्योंकि उनका भी रिजल्ट अच्छा आया है, लेकिन वो माइनर सा मिस्टेक के कारण रिजल्ट शो नहीं कर रहा है। इसीलिए उन बच्चों को घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। उन्हीं से रिलेटेड ये abbreviation, result abbreviation and their meanings से रिलेटेड ये वीडियो है कि आखिर उनका रिजल्ट शो नहीं कर रहा है, वहाँ पे कुछ शॉर्ट फॉर्म लिखा हुआ है, उसका अर्थ क्या है। बहुत सारे बच्चों ने ऐसा पूछा है, तो मैं उसी को लेकर आई हूँ और आपके जो भी डाउट्स हैं उसको क्लियर करूँगी कि आखिर उसका अर्थ क्या है, आपका रिजल्ट क्यों नहीं आया है, अगर नहीं आया है तो आपको करना क्या है, आपको किसके पास जाना है ताकि आपको आपका रिजल्ट सुधर सके। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो इस वीडियो में आप देखेंगे KUK Kurukshetra university Kurukshetra Haryana के रिजल्ट जो जारी हुए हैं, उसमें जो जिसके रिजल्ट के पास कुछ शॉर्ट फॉर्म दिए हुए हैं, एब्रीविएशन दिया हुआ है, उस एब्रीविएशन के अर्थ हम लोग समझेंगे और देखेंगे कि आखिर आपके रिजल्ट के साथ जो कुछ भी लिखा हुआ है उसका अर्थ क्या है। ओके, और वो कैसे, कहाँ से और कैसे वो सुधर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ KUK Haryana result abbreviation, KUK Haryana result abbreviation and their meanings. चलिए आगे बढ़ती हूँ मैं। हम्म, तो सबसे पहले यहाँ देखते हैं, ये सीरियल नंबर दिया हुआ है, रिजल्ट एब्रीविएशन, रिजल्ट जो शॉर्ट फॉर्म जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है, डिस्क्रिप्शन यानी शॉर्ट फॉर्म का अर्थ क्या होता है, वेयर, यहाँ पर देखिए serial number, result abbreviation, description यानी कि उसका अर्थ क्या होता है, where to contact and what to do, यानी जो आपके रिजल्ट के सामने ये सारे शॉर्ट फॉर्म यदि शो कर रहे हैं इनमें से कोई भी, तो उसे कहाँ संपर्क, उसको सुधारने के लिए कहाँ संपर्क किया जा सकता है और उसके लिए क्या करना होगा, वो सब यहाँ पे दिया हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, जैसे एक नंबर में, जैसे कि यहाँ पे नंबर वन दिया हुआ है तो उसमें लिखा हुआ है U M C oblique R L या U M C, R L U M C, okay. तो जिनका रिजल्ट आ चुका है बहुत अच्छी बात है, और जिनका रिजल्ट नहीं आया है और उनके सामने R L U M C लिखा हुआ है या यू एम सी लिखा हुआ है तो उनको भी घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, उनका भी रिजल्ट सुधर जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है, U M C R L U M C का अर्थ क्या होता है, unfair means case and decision is still pending. Unfair means case यानी कि कुछ आपके रिजल्ट के साथ कुछ ऐसे अनफेयर केस हैं, अब कुछ भी हो सकता है, आपने कहीं अपना रोल नंबर नहीं लिखा हुआ हो या जो कुछ भी पेज गड़बड़ हो, इस तरह से कुछ भी, इस तरह की कुछ भी परेशानियां हो सकती है। And decision is still pending, और इस कारण से डिसीजन जो है, रिजल्ट का आपका डिसीजन पेंडिंग पड़ा हुआ है, इसलिए ओके। तो इसीलिए आपको करना क्या है, where to contact and what to do. तो इस यदि आपके रिजल्ट के सामने ये लिखा हुआ है तो उसका अर्थ तो ये हुआ unfair means case and decision still pending. उसके सुधार के लिए आपको concerned dealing official of the result branch R one, R one, R two, R three who is dealing with your class, ठीक है। आपको इस रिजल्ट से संबंधित जो डीलिंग ऑफिसर है, डीलिंग ऑफिसर कौन कौन है, R N registrar one, registrar two, registrar three, जो इन सब एग्जामिनेशन से संबंधित इस जो समस्या है, उस प्रॉब्लम्स है, उसको डील कर रहे हैं, तो उन ऑफिसर से आपको संपर्क करना होगा। वो जो भी आपको रास्ता दिखाएंगे, जो भी तरीका बताएंगे, आप उसको फॉलो कीजिए, आपका रिजल्ट सुधर जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर में दिया हुआ है R L D. R L D का मतलब क्या है, यानी कि बहुत सारे बच्चे हैं जिनके रिजल्ट के सामने आर एल डी भी लिखा हुआ है। रिजल्ट कल आया है और जिसने भी अगर रिजल्ट नहीं देखा है तो इस चैनल पे रिजल्ट कैसे देखा जाए, कैसे आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं, उसको बताया गया है। आप उस वीडियो को एक बार फॉलो कर ले, देख ले, तो आपको पता चल जाएगा। ओके, तो जिनके सामने आर एल डी लिखा हुआ है उनको भी घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आर एल डी का मतलब हुआ result late due to dispute in marks और रोल नंबर। ओके, रिजल्ट आपका लेट है, ऐसा नहीं कि आप फेल हैं, रिजल्ट लेट है due to dispute in marks, marks में कोई झंझट है, मार्क्स आपका सही से नहीं चढ़ाया गया है, मार्क्स छूट गया होगा गलती से, मार्क्स नहीं चढ़ा होगा, या रोल नंबर, या रोल नंबर नहीं चढ़ा होगा, इस कारण से आपका रिजल्ट शो नहीं कर रहा है। इस तरह की समस्या जिनके साथ है तो उनके रिजल्ट के सामने लिखा हुआ है आर एल डी।
वो भी ये डीलिंग ऑफिसर हैं उस क्लास के, उस डीलिंग ऑफिसर से संपर्क करके वो हैं R one, R two, R three. R one का आर मतलब होता है registrar, registrar one, registrar two, registrar three, उनके पास आप जा सकते हैं और एप्लीकेशन देके अपना रिजल्ट सुधारवा सकते हैं। CL, अगर जिनके रिजल्ट के सामने CL लिखा हुआ है तो उनका हो जाएगा कैंसिल। कैंसिल का मतलब हुआ किसी कारण से जिनका एग्ज़ाम कैंसिल हो चुका है, जिन्होंने खुद एग्ज़ाम नहीं दिया हो, पेपर नहीं दिया हो, अब्सेंट रहे हो, तो उनके सामने लिखा हुआ है कैंसिल, यानी कि उनका एग्ज़ाम कैंसिल है। इस तरह की जो परेशानी है वो भी इन ऑफिसर से मिल सकते हैं। RLA, जिनके रिजल्ट के सामने RLA लिखा हुआ है तो उसका हुआ result late due to non availability of marks. RLA जिनके रिजल्ट के सामने लिखा हुआ है उनका, उसका अर्थ है result late due to non availability of marks, यानी कि मार्क्स के अनुपलब्धता के कारण उनका रिजल्ट लेट है, उनका मार्क्स नहीं आया है, कॉलेज से नहीं गया होगा कहीं यूनिवर्सिटी में, इस कारण से रिजल्ट आपका लेट है, इसीलिए आपके रिजल्ट के सामने लिखा हुआ है RLA। इसके लिए भी उसके कंसर्न डीलिंग ऑफिसर हैं, उनसे आपको मिलना पड़ेगा, वो आपको जिस जो भी तरीका बताएंगे उसको आपको फॉलो करना पड़ेगा, तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। घबराने की बिल्कुल चिंता, घबराइए मत। फाइव, फाइव नंबर में देखिए RPR, RL, okay. बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो कमेंट कर रहे हैं कि मैम मेरा रिजल्ट आ चुका है, इतना मार्क्स है, लेकिन हमारे रिजल्ट के सामने लिखा हुआ है RPR, RPR लिखा हुआ है, थोड़ी सी परेशानी है, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि RPR का मतलब हुआ non availability of registration number, यानी जिनको, जिनका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं गया है उन्हीं के सामने, उन्हीं के रिजल्ट के सामने लिखा हुआ है RPR। अब रजिस्ट्रेशन नंबर क्यों नहीं गया होगा मैं वो भी बता देती हूँ। जिन्होंने माइग्रेशन सर्टिफिकेट जमा नहीं किया है, कॉलेज को अवेलेबल नहीं कराया है माइग्रेशन सर्टिफिकेट, उनको रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिला होगा और उन्होंने एग्ज़ाम दे दिया होगा और ये कहा होगा कि आप एग्ज़ाम के बाद भी जमा कर दीजिए, लेकिन उन्होंने जमा नहीं किया होगा, तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट जमा नहीं करने के कारण उनका रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं दिया गया, रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं मिलने के कारण आपका रिजल्ट RPR show कर रहा है, रिजल्ट क्लियर नहीं है। तो आप माइग्रेशन जमा कीजिए, आपका रिजल्ट सुधर जाएगा।
नंबर सिक्स में दिया हुआ है अब्सेंट या अब्सेंट दिया हुआ है। तो अब्सेंट का मतलब होता है कि absent in all theory paper. यदि आपने ऑल थ्योरी पेपर में अब्सेंट है, यानी कि आपने एग्ज़ाम दिया ही ना हो, आपने एग्ज़ाम को डंप कर दिया हो, यानी एग्ज़ाम छोड़ दिया हो, तो वहाँ आपका रिजल्ट में अब्सेंट शो करेगा। ओके, सेवन, सीरियल नंबर सेवन में क्या लिखा हुआ है, पी आर एस। चलिए आगे देखते हैं। सीरियल नंबर सेवन में लिखा हुआ है P R S, P R S cancelled, R L withheld. तो पी आर एस का मतलब हुआ प्रीवियस रिजल्ट स्टैंड। ओके, तो पी आर एस यानी कि प्रीवियस रिजल्ट क्लियर नहीं होने के कारण आपका, आपके रिजल्ट के सामने पी आर एस लिख रहा होगा। आ, ये समस्या ज़्यादातर हुआ होगा सेकेंड ईयर के विद्यार्थियों के साथ। ओके, तो पी आर एस वही हुआ previous result stand. Serial number eight में लिखा हुआ है R L E. R L E का मतलब नॉट एलिजिबल, यानी आप कोई ऐसा कारण रहा होगा जो नॉट एलिजिबल दिखा रहा है, तो आप एक बार अपने कॉलेज के जो भी डीलिंग ऑफिसर है उनसे मिलिए और अपनी समस्या बताइए। वो बताएं कि आप एलिजिबल क्यों नहीं हैं, कौन सा ये कारण है, वो वहाँ बता दिया जाएगा। घबराने की बिल्कुल नहीं ज़रूरत नहीं है, आप आगे भी तैयारी कर सकते हैं। Serial number nine R L D, जिनके रिजल्ट के सामने आर एल डी लिखा हुआ है, result late due to dispute, dispute in marks या रोल नंबर। मार्क्स या रोल नंबर के अब्सेंटी के कारण आपका रिजल्ट लेट है, तो इसलिए आप डीलिंग ऑफिसर से मिले, अपनी समस्या का समाधान करें। ओके, तो आर एल डी हो गया। अब एक लिखा हुआ है टेन नंबर में R L M D. R L M D का मतलब हुआ result late due to dispute, dispute in marks. R L M D भी लिखा हुआ है, उसका भी अर्थ हुआ कि result late due to dispute in marks. Marks के कारण, विशेष रूप से मार्क्स यानी जो भी आपके मार्क्स हैं, अंक हैं, वो किसी कारण से फंसा हुआ है, क्लियर नहीं हो रहा है। अब कहाँ से क्लियर नहीं हो रहा, यूनिवर्सिटी नहीं दिया है, कॉलेज नहीं दिया है, कॉलेज से नहीं गया होगा, बहुत सारी ऐसे परेशानियाँ होगी, तो उसका अर्थ हुआ तो इस उनके सामने रिजल्ट के सामने लिखा होगा R L M D. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए लास्ट बचा हुआ है सीरियल नंबर अलेवन, वो है R P F D. R P F D, R P F D जिनके रिजल्ट के सामने लिखा हुआ, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने कमेंट किया है कि मैम मेरे रिजल्ट के सामने RPFD लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हुआ, क्यों इससे हम लोग कैसे सुधरवा सकते हैं, रिजल्ट क्या हम लोग फेल कर गए। तो नहीं, आपने फेल नहीं किया है, आप पास कर चुके हो चुके हैं, लेकिन आपके रिजल्ट के सामने RPFD लिखा हुआ है, तो इसका मतलब हुआ, देखिए यहाँ पे आपके सामने है result provisional fee defaulter, DMC has been withheld as complete examination या any other fee has not been deposit by the student, यानी रिजल्ट प्रोविजनल फी डिफॉल्टर। आपका प्रो-, प्रोविजनल फी यानी जो है, यानी इसके पहले जो फी, ऐसा नहीं है कि आप फर्स्ट ईयर में हैं तो आप सेकेंड ईयर का फ़ी तो जमा करेंगे तो सेकेंड ईयर की फ़ी के लिए ऐसा कुछ झंझट नहीं है, लेकिन फर्स्ट ईयर में किसी भी तरह का कोई एग्जामिनेशन फॉर्म होगा, फ़ी होगा या आपके क्लास का फ़ी होगा, तो जो फ़ी यदि आपने जमा नहीं किया होगा, किसी भी तरह का फ़ी जो है आपने जमा नहीं किया होगा, इस कारण से आपके रिजल्ट को पेंडिंग रखा गया है। यानी कि आप फ़ी यदि जमा कर देंगे, आपका रिजल्ट शो कर रहा है कि कितना है कैसे है, और फ़ी जमा करते ही आपको डिक्लेयर किया जाएगा, पास डिक्लेयर किया जाएगा। ओके, तो आपका कॉलेज में पता करें और जो आपका फ़ी है यदि वहीं पे लिखा हुआ है, जहाँ RPFD जहाँ लिखा हुआ है तो फ़ी आपका कितना बाकी है वो रिजल्ट के साथ ही लिखा हुआ है, आप एक बार देख सकते हैं तो वो मिल जाएगा, जहाँ से डिटेल्स है वहाँ से। तो आप कॉलेज में जमा करें और अपना रिजल्ट क्लियर करवाएं। अब देखिए सीरियल नंबर 11 से संबंधित कुछ यहाँ पे नंबर्स दिए हुए हैं। अब इसमें क्या लिखा हुआ है चलिए मैं आपको पढ़ के बता देती हूँ। ये इसमें ये चीज़ है कि जिनके रिजल्ट के सामने RPFD लिखा हुआ है वो बच्चे कहाँ जाएं, क्या करें, कैसे मतलब अपने रिजल्ट को सुधरवा सकते हैं। तो फर्स्ट में क्या लिखा हुआ है देखते हैं। Student shall have to pay the deficient amount displayed against his her result within 15 days from the date of display of the result at KUK www.kuk.ac.in। यानी आपका जो रिजल्ट आया है और रिजल्ट के साथ जो फ़ी आपको डिस्प्ले हो रहा है उतने फ़ी को आप रिजल्ट निकलने के 15 दिन के भीतर आपको जमा करना पड़ेगा, करना होगा। अगर आप जमा करते हैं तो आपका रिजल्ट क्लियर होगा। Second, after that the student shall get his her fee verified from the cash fees section. जब आप फ़ी जमा कर देते हैं तो आप, अ, कैश फी सेक्शन से फ़ी वेरिफिकेशन आप प्राप्त कर सकते हैं। Then he shall move to the concern dealing officer in result branch for obtaining DMC. अच्छा, जब आप फ़ी जमा कर देते हैं, फ़ी सेक्शन में जाकर आप उसका वेरिफिकेशन फॉर्म, वेरीफाइड फॉर्म ले लेते हैं, फ़ी वेरीफाइड फॉर्म ले लेते हैं, तो उस फॉर्म को लेकर आपको डीलिंग ऑफिसर जो हैं, उस रिजल्ट ब्रांच के dealing officer R one, R two, R three हैं, उनके पास जाइए, उनको दिखाइए, तो फिर आपको डीएमसी मिल जाएगा। चौथा नंबर में क्या कह रहा है, if such a student need to apply for online re evaluation form then the concerned student shall get his her result status changed from the concerned dealing office, official of the result branch. Okay, देख लीजिए इतना, यानी कि इसमें ये कह रहा है कि जो बच्चे री इवेलुएशन कराना चाहते हैं, यानी कि जिनका यदि मार्क्स कम है, उन्हें लगता है या मार्क्स नहीं हैं तो वो चाहते हैं कि री इवोल्यूशन हो, सॉरी इसमें री इवोल्यूशन मार्क्स कम जिनका होगा तो उनके लिए नहीं, वो जो फिर से कॉपी जांच करवाना चाहते हैं। री अपेयरिंग तो फॉर्म अलग से आता है, जो आप फिर से अपीयर होकर एग्जाम दीजिए अच्छे रिजल्ट के लिए। री एवोल्यूशन का मतलब है कि आपको लगता है कि आप अच्छे मार्क्स प्राप्त कर सकते हैं लेकिन आपका मार्क्स आया नहीं है, तो इसके लिए आपको री एवोल्यूशन फॉर्म, पुनः मूल्यांकन फॉर्म भरना होगा, उसका चार्ज होगा। आप कॉलेज में पता कीजिए, शायद पर पेपर तीन सौ है, जैसे कि मेरी जानकारी के अनुसार, शायद मैं गलत भी हो सकती हूँ, इसलिए आप कंफर्म कर लें। जहाँ तक मुझे जानकारी है शायद पर पेपर तीन सौ चार्ज लगता है। तो, तो आप वहाँ से फॉर्म भर के आप अपना रिजल्ट भी इस तरह से सुधरवा सकते हैं। ओके, तो इस तरह से ये रहा जो भी विद्यार्थी हैं उनकी समस्या का समाधान, यानी कि आपके रिजल्ट के सामने ये सब चीज़ लिखा हुआ है, तो आपको घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। मेरी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। जो भी प्रोसेस बताया गया है, जो भी यहाँ एब्रीविएशन दिखाया गया है, आप उसको देखें और अपने कॉलेज में संपर्क करें, आपके रिजल्ट में ज़रूर सुधार होगी। ओके, और अच्छे से तैयारी करें। आप सेकेंड ईयर, यदि सेकेंड ईयर आपने पास कर गए तो आपको बहुत बहुत बधाई, आगे की आप तैयारी करें। और जो बच्चे फर्स्ट ईयर में हैं, न्यू जिनका ज्वाइनिंग है या ये कहें कि न्यू एडमिशन है, उनके लिए मैं आपको बता दूं, self made tutorial Telegram channel है, जिस पे आप telegram सेल्फ मेड इसी चैनल का self made tutorial Telegram channel, उससे आप जुड़ेंगे, आपकी जो भी समस्या है तो वहाँ बताई जाएगी, आपको नोट्स भी अवेलेबल कराया जाएगा, नोट्स जो वीडियो बनाए जाते हैं उसके पीडीएफ वहाँ पे आपको आसानी से मिल जाएंगे। और जो भी क्यूरी होगा, आपकी जो मन के आपके प्रश्न होंगे वो सारे वहाँ सॉल्व कर दिए जाते हैं। ओके, तो आप चैनल से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़िए और जो वीडियो देखते हैं तो वीडियो को लाइक बटन दबाना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चों की जो भी परेशानियाँ हो जल्द से जल्द सॉल्व हो सके। ओके, हम फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक बने रहे चैनल पे। धन्यवाद।